हेलो गाइस, आप लोगों को बताना चाहूँगा जो लोग भी Ranchi women's college Ranchi में बीए, बीएससी और बीकॉम में एडमिशन के लिए Chancellor Portal में फॉर्म अप्लाई किए थे तो उन लोगों के लिए यहाँ पर second merit list जारी कर दिया गया है। तो हम लोग इस वीडियो में देखेंगे कि किस तरह से आप लोग Ranchi women's college Ranchi का second merit list चेक करेंगे और कहाँ पर से चेक करेंगे मैं आप लोग को बताने वाला हूँ। यह भी मैं बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप लोग को चेक करना है, कैसे आप लोग को अपना नाम ढूंढना है, ये भी मैं बताऊँगा। और आप लोग को जिन लोगों का भी नाम आ चुका है उन लोगों को यह भी मैं बताने वाला हूँ कि एडमिशन प्रोसेस क्या होने वाली है और जो ऐडमिशन फी पेमेंट करेंगे वो कहाँ पर से पेमेंट करेंगे, क्योंकि Ranchi women's college Ranchi का जो ऑफिशियल वेबसाइट है उससे पेमेंट नहीं किया जाता है, तो कहाँ पर से पेमेंट करेंगे ये सारा चीज़ मैं आप लोग को इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब चैनल onlinevikash, और जो लोग भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा करके रखिए। Ranchi women's college Ranchi का second merit list देखने के लिए सबसे पहले आप लोगों को Ranchi women's college Ranchi को ऑफिशियल वेबसाइट में आना है और जो लोग भी इस वेबसाइट पे नहीं आ पाएगा उन लोगों के लिए मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वेबसाइट का लिंक दे दिया हूं, तो वहां पर टच करके आप लोग डायरेक्ट इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। उसके बाद देखिए इस वेबसाइट में आने के बाद मेरिट लिस्ट देखने के लिए आप लोगों को नीचे आना है। नीचे आइएगा तो यहाँ पर आप लोग को देखने को मिलेगा B A, B S C, B com, ठीक है, आप लोग देख पा रहे होंगे B A, B S C, B com second selection list for provisional admission 2022 to 2023। तो इसी वाले में आप लोगों को टच कर देना है एक बार। तो चलिए मैं यहाँ पर एक बार टच कर देता हूँ। टच करने के बाद देखिए अगला जो पेज खुल के क्या आएगा वो कुछ इस तरह का आएगा। तो यहाँ पर आप लोग को सबसे ऊपर में देखने को क्या मिलेगा, नोटिस, ठीक है। तो इस नोटिस में कुछ गाइडलाइंस दिया गया है, जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे guidelines for taking admission B A, B S C और बी कॉम। और यहाँ पे कुछ डेट दिया गया है जो कि डिस्प्ले किया गया था, यानी कि 19/9/2022 को second merit list जारी किया गया था और कब से कब तक एडमिशन ले सकते हैं इसका भी डेट दिया गया है। डेट ऑफ प्रोविजनल एडमिशन जो कि 20/9/2022 से लेकर के 24/9/2022 तक ले सकते हैं 11 से 3 बजे तक। तो ये चीज़ आप लोग को मैं बाद में बताऊंगा, पहले आप लोग को दिखा देता हूँ मेरिट लिस्ट, क्योंकि जब आपका मेरिट लिस्ट में नाम आया हुआ रहेगा तभी आप लोग का जो यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिया गया है वो ज़रूरी पड़ने वाला है, यानी कि आप पे लागू होने वाला है, ठीक है। तो चलिए मैं सबसे पहले आप लोगों को मेरिट लिस्ट किस तरह से डाउनलोड करना है वो मैं दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पे सब्जेक्ट दिया गया है, सीरियल नंबर और सब्जेक्ट दिया गया है। फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट का यहाँ पर दिया गया है, यहाँ पर टच कीजिएगा तो फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट डाउनलोड होगा। तो यहाँ पर राइट साइड में देखिए सेकंड सिलेक्शन लिस्ट का दिया गया है यहाँ पर लिस्ट। तो आप लोग का जिस भी सब्जेक्ट का डाउनलोड करना है वो आप लोग सेकंड सिलेक्शन लिस्ट इधर से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर दिया गया है बहुत सारे सब्जेक्ट, मैं सेकंड लिस्ट किसका किसका आया है मैं एक बार दिखा देता हूँ आप लोग को। उसके बाद कोई एक सब्जेक्ट का मैं डाउनलोड करूँगा और आप लोग को दिखाऊंगा कि किस तरह से देखना है और किस तरह से खोजना है अपना नाम, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए बोटनी का सेकेंड लिस्ट आ चुका है, फिजिक्स का भी सेकेंड लिस्ट आ चुका है, केमिस्ट्री का भी सेकेंड लिस्ट आ चुका है। उसी तरह देखिए नीचे में मैथमेटिक्स का भी सेकेंड लिस्ट आ चुका है और जूलॉजी का भी सेकेंड लिस्ट आ चुका है, कॉमर्स बीकॉम का भी सेकेंड लिस्ट आ चुका है। और यहाँ पर देख पा रहा हूँ बंगाली का नहीं आया हुआ, ठीक है। इंग्लिश का सेकेंड लिस्ट आ चुका है, इकोनॉमिक्स का सेकेंड लिस्ट आ चुका है, ज्योग्राफी का सेकेंड लिस्ट आ चुका है।
उसी तरह देखिए यहाँ पर हिंदी का सेकंड लिस्ट आ चुका है, हिस्ट्री का सेकंड लिस्ट आ चुका है। यहाँ पर होम साइंस, फिलोसॉफी, साइकोलॉजी, ये सभी तीनों सब्जेक्ट का नहीं आया हुआ है, आप लोग देख पा रहे होंगे खाली है, नहीं दिया गया है। और यहाँ पर देख पा रहे हैं पॉलिटिकल साइंस का यहाँ पर आ चुका है। और यहाँ पर संस्कृत, म्यूजिक, उर्दू, फिर यहाँ पर ट्राइबल एंड रीजनल लैंग्वेज का यहाँ पर नहीं आया है, सोशियोलॉजी का भी नहीं आया है। तो ये सभी सब्जेक्ट आया हुआ है जिनका भी यहाँ पर देख पा रहे होंगे सेकंड सिलेक्शन लिस्ट के तरफ लिस्ट दिया गया है। तो आप लोग को डाउनलोड कैसे करना है, तो चलिए मैं कोई एक सब्जेक्ट का डाउनलोड कर देता हूँ यहाँ पर। तो कोई एक सब्जेक्ट ऊपर का ही मैं डाउनलोड कर देता हूँ। तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे बोटनी का है, तो बोटनी का सेकंड सिलेक्शन लिस्ट डाउनलोड करता हूँ। तो इसी में टच करना है, ठीक है। यहाँ पर लिखा क्या गया है, click here for second selection list. तो इसी में टच करके देखिए यहाँ पर डाउनलोड होकर के आ गया है। मैं इसको ओपन कर लेता हूँ पीडीएफ को और आप लोग को मैं दिखाता हूं कि किस तरह से बॉटनी का है और बाकी सब्जेक्ट का भी इसी तरह का रहेगा, ठीक है, इसमें कोई भी अंतर नहीं रहता है। तो देखिए यहाँ पर भी कुछ गाइडलाइंस दिया गया है, डिपार्टमेंट ऑफ बॉटनी की तरफ से निकाला गया है। Second provisional non generated admission selection list for the academic year, यहाँ पर देख पा रहे होंगे। यहाँ पर और भी जानकारी दिया गया है, डिस्प्ले जो कि उन्नीस नौ दो हज़ार बाईस को जारी किया गया है, डेट देख पा रहे होंगे। यहाँ पर डेट ऑफ प्रोविजनल एडमिशन जो कि बीस नौ दो हज़ार बाईस से लेकर के चौबीस नौ दो हज़ार बाईस, जो कि मैं आप लोग को बाहर भी बताया था। और यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन और यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स का लिस्ट दिया गया है। तो पहले आप लोग भी देखना चाहेंगे कि मेरिट लिस्ट, तो नीचे आना है मेरिट लिस्ट देखने के लिए। तो जैसे ही आप लोग नीचे आइएगा मेरिट लिस्ट देखने के लिए, तो यहाँ पर दिया गया है मेरिट लिस्ट, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सेकंड का दिया गया है, second provisional selection list, general open merit list निकाला गया है, जिसका यहाँ पर कटअप कितना गया है, साठ गया हुआ है। देखिए यहाँ पर serial number, form number, application number, name of applicants, father name, category, merit point and remarks दिया हुआ है। तो यहाँ पर आप लोग को किस तरह से ढूंढना है, मान के चलिए कि आपका तिरसठ नंबर आया हुआ है, तो आप लोगों को क्या देखना है, यहाँ पर तिरसठ नंबर कहाँ पे है, ठीक है, यानी कि मेरिट पॉइंट पॉइंट तिरसठ कहाँ पे, वहाँ पर ढूंढ लेना है। उसके बाद बाएं साइड अपना नाम देख लेना है, आपका नाम है या नहीं, फादर नेम मैच कर लेना है, इधर फॉर्म नंबर और यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर भी मैच कर लेना है, कैटेगरी भी मैच कर लेना है, ठीक है। तो ये सारा चीज़ अगर आप लोग का मैच करता है तो आप लोग का यहाँ पर लिस्ट में नाम आ चुका है, ठीक है। और जिनका भी यहाँ पर ओपन लिस्ट में नहीं है, यानी कि ओपन मेरिट लिस्ट में नाम नहीं है, यानी कि साठ परसेंट से जिसका भी कम नंबर है, वो लोग कहाँ पर ढूंढेंगे, तो उन लोगों के लिए भी यहाँ पर मेरिट लिस्ट जारी किया गया है। नीचे आना है आप लोगों को, तो यहाँ पर कैटेगरी वाइज यहाँ पे मेरिट लिस्ट जारी किया गया है, तो इसमें भी ढूंढना है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे होंगे बी सी वन का यहाँ पर कटअप गया है फिफ्टी थ्री परसेंट। तो अगर आप लोग का बी सी वन से है और फिफ्टी थ्री से ऊपर है तो यहाँ पर आप लोग ढूंढिएगा ना, तो आप लोग का यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर सिर्फ फिफ्टी थ्री, फिफ्टी थ्री दिया गया है, तो इससे अधिक होगा तो आप लोगों को ओपन वाले में ढूंढना है, ठीक है। तो ओपन वाले में होता क्या है कि सभी का रहता है, सभी कैटेगरी का, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि ओपन वाले में ढूंढना जरूरी है। उसके बाद अगर वहाँ नहीं मिलता है, यानी कि साठ से कम हो तो आप लोग इधर ढूंढिएगा अपना कैटेगरी वाले में। तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे बी सी टू का दिया गया है। तो यहाँ पर जिनका भी बॉटनी सब्जेक्ट होगा वो लोग सिर्फ दो ही कैटेगरी से ढूंढ पाएंगे यहाँ पर कैटेगरी वाइज वाले में बी सी वन और बी सी टू का, तो यहाँ पर बी सी टू का दिया गया है, यहाँ पर भी उसी तरह से आप लोग को देख लेना है और यहाँ पर खत्म हो जाता है, ठीक है। तो चलिए मैं इसको बैक कर लेता हूँ। बैक करने के बाद देखिए यहाँ पर दूसरे सब्जेक्ट का यहाँ पर डाउनलोड कर लेता हूँ। ये तो साइंस का मैं डाउनलोड किया था, चलिए मैं एक दूसरे सब्जेक्ट का ज्योग्राफी का डाउनलोड कर लेता हूँ, ठीक है। Second merit list, तो यहाँ पर चलिए मैं टच कर दिया। टच करने के बाद यहाँ पर डाउनलोड हो रहा है, ठीक है, दिख नहीं रहा है लेकिन डाउनलोड हो रहा है। डाउनलोड हो गया, इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद देखिए कुछ इस तरह का आता है, जो कि सेम टू सेम है, ऊपर का जो इंस्ट्रक्शन दिया गया है सेम टू सेम है, सिर्फ डिपार्टमेंट का नाम चेंज है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग को मैं बाद में बताऊँगा। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पे जो ओपन merit list geography का कितना गया है, यहाँ पर 78 देख पा रहे होंगे। तो जिन लोगों का भी 78 से ऊपर है या फिर 78 है, वो लोग यहाँ पर अपना मेरिट लिस्ट में नाम चेक करेंगे। वो लोग भी मेरिट पॉइंट पहले देखेंगे कि आपका कितना नंबर आया हुआ था। तो 78 से ऊपर मान के चलिए कि अठहत्तर से ऊपर अस्सी नंबर आया था, ठीक है। तो 80 नंबर कहाँ पे है, तो यहाँ पर 80 नंबर किसी का नहीं आया था शायद, यानी कि वो लोग अप्लाई नहीं किए थे, जिसकी वजह से यहाँ पर देख पा रहे होंगे सेवेंटी नाइन शो कर रहा है, बट अस्सी नंबर शो नहीं कर रहा है, ठीक है। अगर आप लोग का सेवेंटी एट होगा, सेवेंटी नाइन होगा या फिर एटी वन होगा तो आप लोग कहाँ पे देखेंगे, ओपन merit list में। अगर इसमें आप लोग का नाम नहीं है और इससे कम है तो आप लोगों को नीचे आना है। तो नीचे में आप लोग को देखने को मिलेगा कैटेगरी वाइज में, ठीक है। तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे एससी कैटेगरी का दिया गया है, इसका कटअप 71 गया है, यानी कि जिनका भी जो लोग भी एससी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और 71 से जिनका भी अधिक नंबर है वो लोग यहाँ पर चेक कर सकते हैं। बट यहाँ पर 71 और 72 देखने को मिल रहा है, तो जिनका भी एससी से बिलोंग करते हैं और 71 और 72 होगा वो लोग यहाँ पर देखेंगे। उसी तरह देखिए यहाँ पर एसटी कैटेगरी का भी दिया गया है, तो एसटी कैटेगरी का यहाँ पर कटअप गया है 76। तो इसमें देखिए इनका 76 किया है, तो जो लोग भी एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और 76 से ऊपर नंबर है वो लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो उसी तरह देखिए नीचे में और देखने को मिल जा रहा है बी सी वन का, बी सी टू का। तो इस तरह से आप लोग को देखने को मिला, कैटेगरी वाइज भी देख सकते हैं और ओपन merit list में देख सकते हैं। तो आप लोग को सबसे पहले कहाँ देखना है, ओपन merit list में, उसके बाद कैटेगरी वाइज वाले में, ठीक है। उसके बाद देखिए जिन लोगों का नाम आ चुका है, ठीक है, चाहे वो कोई भी डिपार्टमेंट से हो, बॉटनी हो, हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, मैथमेटिक्स हो, यानी कि कोई भी सब्जेक्ट का हो, सभी का इंस्ट्रक्शन एक ही है और जो एडमिशन प्रोसेस है वो एक ही है। तो यहाँ पर मैं एक का बता देता हूँ ज्योग्राफी का, आप लोग इसी के अनुसार एडमिशन लीजिएगा जो बाकी सब्जेक्ट का है, ठीक है, क्योंकि सभी का सेम है। तो यहाँ पर आप लोग को मैं पहले भी बताया, डिस्प्ले यहाँ पर देख पा रहा हूँ उन्नीस को जारी किया गया था। यहाँ पर एडमिशन लेना कब से कब तक है, तो यहाँ पर बीस नौ से 2022 से चौबीस नौ 2022 और यहाँ पर ग्यारह एम से तीन एम के बीच ले सकते हैं एडमिशन। फिर देखिए यहाँ पर, यहाँ पे कुछ इंग्लिश में दिया गया है, तो चलिए मैं हिंदी में आप लोगों को फटाफट बता देता हूँ। उसके लिए नीचे दिया गया है, तो यहाँ पर देख पा रहे हैं B A B S C B com में प्रवेश लेने के लिए दिशा निर्देश, तो देखिए यहाँ पर दिशा निर्देश क्या दिया गया है। तो अंतिम प्रवेश विशुद्ध रूप से कॉलेज की वेबसाइट, तो ये देख पा रहे होंगे कॉलेज की वेबसाइट दिया गया है, जो कि मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया हूँ, Ranchi women's college Ranchi official website के नाम से है, ठीक है। तो ये वेबसाइट का लिंक है, इसमें क्या दिया गया है, पर कॉलेज प्रवेश समिति द्वारा प्रकाशित चयन सूची के आधार पर हो, यानी कि जो merit list जारी किया गया है, ये जो मैं आप लोग को दिखाया है इसी के अनुसार, यानी कि इसमें जिनका भी नाम आया है वही लोगों का एडमिशन होगा। उसके बाद देखिए दूसरा नंबर में दिया गया है प्रकाशित चयन सूची। प्रकाशित चयन सूची में नाम आने पर आवेदक को मूल प्रमाण पत्रों के सत्यापन के लिए, यानी कि आपके पास जो भी प्रमाण पत्र होंगे, यानी कि जो भी डॉक्यूमेंट्स होगा वो सभी का सत्यापन कराना होगा। इसके लिए क्या लिखा गया है देखिए, के लिए संबंधित विभाग रांची महिला विश्वविद्यालय रांची में निर्धारित तिथि एवं समय पर उपस्थित होना होगा। यानी कि आपका जो भी सब्जेक्ट है उसी डिपार्टमेंट में जा करके, यानी उसी विभाग में जा करके आपको अपना डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करवाना होगा। उसके बाद देखिए अगला जो है वो क्या इंस्ट्रक्शन दिया गया है, देखिए चयनित उम्मीदवारों को भौतिक सत्यापन के समय निम्नलिखित दस्तावेज अपने साथ लाने होंगे। यानी कि आप लोग का जो डॉक्यूमेंट वेरीफाई होगा, यानी कि फिजिकल डॉक्यूमेंट, तो उस टाइम क्या क्या लेकर के जाना होगा। देखिए क्या क्या लेकर के जाना होगा। डाउनलोड किए गए आवेदन पत्र की हार्ड कॉपी, यानी कि जब आप लोग Chancellor Portal में फॉर्म अप्लाई कर रहे थे उस टाइम एक कंफर्मेशन पेज डाउनलोड किए थे होंगे, वही लेकर के जाना है, ठीक है। फिर देखिए यहाँ पर नीचे में मूल प्रवेश पत्र और कक्षा दसवीं की अंक तालिका, यानी कि टेंथ का एडमिट कार्ड और मार्कशीट दोनों लेकर के जाना है। उसी तरह देखिए मूल प्रवेश पत्र और कक्षा बारहवीं की अंक तालिका, यानी कि कक्षा बारहवीं का भी एडमिट कार्ड और जो मार्कशीट है वो दोनों लेकर के जाना है। मूल स्कूल या कॉलेज छोड़ने का प्रमाण पत्र, यानी कि सीएलसी यानी कि टीसी लेकर के जाना है। उसके बाद देखिए मूल चरित्र प्रमाण पत्र लेकर जाना है, जिसको कि कैरेक्टर सर्टिफिकेट कहते हैं इंग्लिश में, ठीक है। तो ये जो आप लोग देखें सीएलसी यानी कि टीसी और सीसी यानी कि कैरेक्टर सर्टिफिकेट, ये ओरिजिनल लगेगा और यहाँ पर मूल प्रवास प्रमाण पत्र ये भी ओरिजिनल लगेगा, ठीक है। यहाँ पर तीनों ओरिजिनल लगने वाला है और बाकी का जेरोक्स जमा होगा, लेकिन ओरिजिनल भी लेकर के जाना जरूरी है वेरिफिकेशन के लिए। फिर देखिए नीचे में क्या दिया गया है, मूल जाति प्रमाण पत्र या यदि लागू हो तो, यानी कि आप लोग का अगर जो नाम है वो कैटेगरी वाइज में आया है तो आप लोग को जाति प्रमाण पत्र लेकर के जाना जरूरी हो जाता है। मूल ई डब्ल्यू एस और ई सी ए यानी कि अतिरिक्त पाठ्यचार्य गतिविधि प्रमाण पत्र यदि लागू हो तो लेना है। और यहाँ पर साफ साफ लिख दिया है कि उपरोक्त दस्तावेज की जेरोक्स प्रतियां एक सेट पूरा लेकर के जाना है, ठीक है। ये सभी का एक सेट लेकर के जाना है, लेकिन ये आप लोग देखें तीन जो डॉक्यूमेंट्स है ये ओरिजिनल ही जमा होगा, लेकिन आप लोग जेरोक्स करा लीजिएगा। तो ये सभी का जेरोक्स लेकर के जाना है और यहाँ पर पासपोर्ट साइज दो फोटो और यहाँ पे देख पा रहे होंगे पासपोर्ट साइज दो फोटो या फिर टिकट साइज का दो फोटो, रंगीन फोटो होना चाहिए वो भी, ठीक है। फिर देखिए यहाँ पर चौथा नंबर में क्या गाइडलाइंस दिया गया है, भौतिक सत्यापन के बाद ऑनलाइन भुगतान का लिंक खोल दिया जाएगा, यानी कि ऑनलाइन भुगतान करने के लिए, यानी कि एडमिशन फी पेमेंट करने के लिए खोल दिया जाएगा। छात्र अपने प्रवेश शुल्क का भुगतान चांसलर पोर्टल पर जा कर के करेंगे। तो ये मैं बताने वाला था आप लोगों को कि कहाँ पर से पेमेंट करना होता है। तो ये कहाँ पर से पेमेंट करना होता है, चांसलर पोर्टल में जा कर के अपना एडमिशन फ़ी पेमेंट करना होता है। तो जो लोग भी चांसलर पोर्टल में एडमिशन फ़ी पेमेंट करने नहीं जानिएगा या फिर नहीं किए हैं कभी, वो लोग मेरा वीडियो देख करके कर सकते हैं, जिसमें मैं बताया हूं कि मोबाइल से आप लोग किस तरह से admission fee payment chancellor portal में कर सकते हैं। तो उस वीडियो का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो वहां पर जा करके आप लोग को वीडियो देखिए ताकि आप लोग को समझ में आ जाएगा और आप लोग खुद से अपना एडमिशन फ़ी पेमेंट कर सकते हैं मोबाइल फ़ोन से, अगर आप लोग के पास एटीएम कार्ड या फिर और कुछ भी पेमेंट का सुविधा है तो। तो देखिए यहाँ पर उसके बाद क्या लिखा गया है, वे भुगतान रसीद और एंटी रैगिंग अंडरटेकिंग फॉर्म, ठीक है, जो कि यहाँ पर देख पा रहे होंगे कॉलेज की वेबसाइट यानी कि Ranchi women's college Ranchi के वेबसाइट में दिया हुआ है, यानी कि उपलब्ध है, विभागों को जमा करने होंगे, ठीक है। तो जमा कैसे करना है और कहाँ पर ये जो अंडरटेकिंग फॉर्म है वो कहाँ पर दिया गया है, मैं ये भी दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो चलिए उससे पहले इंस्ट्रक्शन पूरा कर लेते हैं क्या क्या है। पाँचवां नंबर में देखिए, यदि कोई छात्र मूल दस्तावेजों के सत्यापन के दौरान फर्जी या फिर जाली दस्तावेज प्रस्तुत करते हुए पाया जाता है या अंकों का मिलान मार्कशीट से भिन्न होता है तो न केवल उसके प्रवेश रद्द कर दिया जाएगा बल्कि उसका जमा शुल्क भी वापस नहीं किया जाएगा, ठीक। छात्रा का महाविद्यालय प्राधिकरण से किसी भी प्रकार की धन वापसी के लिए कोई दावा मान्य नहीं होगा। इसके अलावा फर्जी दस्तावेज जमा करने पर उनके और उसके माता-पिता के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। यहाँ पर छठा में देखिए, अंतिम तिथि समाप्त होने के बाद उम्मीदवार का प्रवेश के लिए कोई दावा मान्य नहीं होगा, यानी कि उसके बाद कितना भी रिक्वेस्ट कीजिए आप लोग का कोई सुनने वाला नहीं है। तो ये चीज़ आप लोग को समझ में आया होगा। तो आप लोग को मैं दिखा देता हूँ अंडरटेकिंग फॉर्म कहाँ पर से आप लोग को डाउनलोड करना है, क्योंकि यहाँ पर लिखा क्या गया है, देखिए यहाँ पर लिखा गया है साफ साफ कि यहाँ पे जो भुगतान चांसलर पोर्टल पर जाकर करेंगे उसके बाद वे भुगतान रसीद और anti ragging undertaking form college के वेबसाइट पर उपलब्ध है को जमा विभाग को जमा करना होगा, ठीक है। तो एंटी रैगिंग जो अंडरटेकिंग फॉर्म है वो कहाँ पर उसे डाउनलोड करेंगे, चलिए यही चीज़ मैं दिखाने वाला हूँ। तो इसको मैं बैक कर लेता हूँ। बैक करने के बाद देखिए फिर से वही वाले पेज में आ गया है जिसमें कि मेरिट लिस्ट दिया गया है। तो देखिए यहाँ पर ऊपर में ही आप लोग को देखने को मिल जा रहा है, कहाँ पे, यहाँ पे, ठीक है।
जो लिस्ट दिया गया है उससे ऊपर में link of online admission through chancellor portal, नीचे में दिया गया है anti ragging undertaking form for student, anti ragging undertaking form for parents, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर स्टूडेंट वाले में टच कीजिएगा तो स्टूडेंट का यहाँ पर डाउनलोड हो गया है, मेरा सामने देख पा रहा हूँ, मैं टच किया था। तो यहाँ पर डाउनलोड होने के बाद ओपन करके देखिएगा तो कुछ इस तरह से रहता है, ठीक है, जो कि वचन प्रमाण पत्र है एंटी रैगिंग। तो ये एंटी रैगिंग है, undertaking by candidate and student का है, ये देख पा रहे होंगे। तो इसको भरना कैसे है, चलिए मैं एक बार बता देता हूँ। हिंदी तो हिंदी, ये इंग्लिश तो इंग्लिश, दोनों को ही एक भरना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैं, तो अपना नाम सुपुत्री, यहाँ पर क्या भरना है, फादर नेम या फिर मदर नेम, ठीक है। ने रैगिंग रोकने के संबंध में सर्वोच्च न्यायालय एवं केंद्रीय तथा राज्य सरकार के निर्देशों को सावधानी पूर्वक पढ़कर भली भांति समझ लिया है। तो यहाँ पर आप लोग को एक बार पढ़ लेना, ठीक है, क्या जानकारी दिया गया है। फिर यहाँ पर देखिए आप लोग क्या भरेंगे, दिनांक, माह और यहाँ पे वर्ष भरेंगे, यहाँ पर नाम भरेंगे और यहाँ पे आप लोग को सिग्नेचर भी करना है और नाम, अपना नाम भरना है यहाँ पर, ठीक है, और पता भी भरेंगे, नीचे में दिया गया है। तो ये हो गया अंडरटेकिंग बाय द कैंडिडेट. तो ये ऊपर वाला हिंदी में है, नीचे वाला इंग्लिश में है, तो दोनों में से कोई एक भरिएगा चलेगा, या फिर दोनों भरना चाहे तो दोनों भी भर सकते हैं। तो ये था स्टूडेंट के लिए, ठीक। और देखिए यहाँ पर दिया गया है anti ragging undertaking form for parents, तो इसमें टच कीजिएगा तो यहाँ पर पेरेंट्स वाला एंटी रैगिंग जो फॉर्म है वो डाउनलोड होकर के आ जाएगा। तो इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी सेम तरह का आया है, लेकिन ये अभिभावक का है, ठीक है, अभिभावक का वचन पत्र। तो यहाँ पर तो मैं में आपका अभिभावक या फिर माता पिता का नाम होगा, यहाँ आपका नाम होगा यानी कि स्टूडेंट का नाम होगा। फिर देखिए यहाँ पर नीचे में कुछ जानकारी दिया गया है, ये है पेरेंट्स को पढ़ना जरूरी है, तो आप लोग पेरेंट्स को पढ़ने के लिए दे दीजिएगा या फिर बता दीजिएगा क्या है। फिर नीचे में यहाँ पर दिवस भर लेंगे, माह भर लेंगे और यहाँ पर वर्ष भरेंगे और उसी दिन का भरेंगे जिस दिन सिग्नेचर यहाँ पर करेंगे। यहाँ पर नाम भर लेना है, यानी कि पेरेंट्स का नाम होगा, यहाँ पर पता भी पेरेंट्स का ही होगा, ठीक है, और सिग्नेचर भी यहाँ पर पेरेंट्स का ही होगा। तो ये कुछ पेरेंट्स वाला एंटी रैगिंग फॉर्म था। तो जिन लोगों के भी Ranchi women's college Ranchi में second merit list में नाम आ चुका है वो लोग एडमिशन ले सकते हैं। और अगर आप लोग को एडमिशन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप लोग मेरे से पूछ सकते हैं कमेंट करके या फिर मेरे सोशल मीडिया के लिंक से कॉन्टैक्ट करके, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ पर से कॉन्टैक्ट कीजिए और मेरे से पूछ सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो से आप लोग को कुछ इन्फॉर्मेशन मिला होगा, कुछ जानने को, कुछ सीखने को मिला होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जो लोग भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा करके रखिए, क्योंकि मैं इसी तरह का आप लोग के लिए जॉब से रिलेटेड प्लस कॉलेज से रिलेटेड वीडियो लेकर के आता हूँ। तो इतना करके रखिए और आप लोग का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।